Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मंजूश्रीमूलकल्प ग्रंथ एवं बाणभट्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, कई बार परीक्षा में रचनाओं के बारे में या फिर किसी राइटर के बारे में पूछ लेते हैं, तो आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से ध्यान से देखना है। और यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से एग्जाम के लिए तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं मंजूश्रीमूलकल्प ग्रंथ एवं बाणभट्ट के बारे में जानकारी। आर्यमंजुश्रीमूलकल्प नामक ग्रंथ एक प्रसिद्ध ग्रंथ है जो महायान बौद्ध धर्म ग्रंथ है। सर्वप्रथम गणपति शास्त्री ने 1925 ईस्वी में इसे प्रकाशित किया था। इसमें 1000 श्लोक हैं जिनके अंदर ईसा पूर्व सातवीं शताब्दी से लेकर आठवीं शताब्दी ईस्वी तक का प्राचीन भारत के इतिहास का वर्णन है। हर्षकालीन इतिहास के कुछ घटनाओं पर यह ग्रंथ प्रकाश डालता है। इसमें हर्ष के लिए केवल है शब्द का प्रयोग किया गया है, किंतु इस ग्रंथ में अनेक अन्य ऐतिहासिक सामग्रियां भरी भी भरी हुई हैं, अतः इस ग्रंथ पर ज़्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो कई बार पूछ लेते हैं कि भाई आर्यमंजुश्रीमूलकल्प है, यह ग्रंथ कौन से धर्म से संबंधित है, तो यह है महायान बौद्ध धर्म ग्रंथ। ठीक है, अब पढ़ते हैं बाणभट्ट के बारे में जानकारी जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बाण थानेश्वर के वर्धन वंश के प्रमुख नरेश हर्ष के प्रमुख दरबारी कवि थे। यह विद्वान सातवीं शताब्दी के संस्कृत गद्य का लेखक और कवि था। बाणभट्ट ने हर्षचरित, कादंबरी और पार्वती परिणय के रचना की है। इनके दो प्रमुख ग्रंथ हैं जो संस्कृत भाषा में रचित हैं, हर्षचरित और कादंबरी। हर्षचरितम राजा हर्षवर्धन का जीवन चरित्र है और कादंबरी दुनिया का पहला उपन्यास है। तो दुनिया का पहला उपन्यास कौन सा है? कादंबरी। बाणभट्ट द्वारा रचित प्रमुख कृतियां देखिएगा। सबसे पहले है हर्षचरित। हर्ष के राज्य के इतिहास की जानकारी देने वाला ग्रंथ हर्षचरित बाणभट्ट द्वारा रचित है। बाणभट्ट ब्राह्मण और हर्ष का दरबारी कवि था। हर्षचरित में हर्ष के राज्य के इतिहास के बारे में बताया गया है। हर्ष के बारे में जानकारी देने के साथ साथ यह ग्रंथ वर्धन वंश के इतिहास के बारे में भी बताता है। इस ग्रंथ के द्वारा ऐतिहासिक विषय पर गद्य काव्य लिखने का पहली बार प्रयास किया गया। यह एक आख्यायिका है जिसमें लेखक अपने समकालीन शासक तथा उसके पूर्वजों के जीवन वृत्त का वर्णन प्रस्तुत करता है। हर्षचरित में आठ अध्याय अथवा खंड हैं, इन्हें उच्छ्वास कहा जाता है। देखिएगा, हर्षचरित के आठ उच्छ्वासों का विवरण क्या है? हर्षचरित के प्रथम तीन अध्यायों में बाणभट्ट ने अपनी आत्मकथा लिखी है। पहले अध्याय का कोई ऐतिहासिक महत्व नहीं है। इसमें स्वयं बाणभट्ट के जीवन और परिवार से संबंधित जानकारी मिलती है। दूसरे अध्याय में उसने अपने वात्सायन गोत्रीय प्रीतिकूट नामक ग्राम में निवास करने वाले भृगुवंश तथा अपने बचपन का उल्लेख किया है। इसी में वह हर्ष के संपर्क में आने का विवरण देता है। तीसरे उच्छ्वास में श्रीकंठ जनपद तथा स्थानीय स्वर का वर्णन करते हुए वह पुष्यभूति तथा भैरवाचार्य नामक शैव आचार्य के आपसी संबंधों के विषय में बताता है। चौथे उच्छ्वास में प्रभाकर वर्धन संबंधी उल्लेख है, जहां राज्यवर्धन, हर्षवर्धन, राज्यश्री के जन्म, बचपन एवं कन्नौज के राजा ग्रहवर्मा के साथ राज्यश्री के विवाह जैसी घटनाओं का वर्णन किया गया है। पांचवें उच्छ्वास में सीमा प्रांत पर हूणों के उपद्रव, उन्हें दबाने के लिए राज्यवर्धन को भेजने, प्रभाकर वर्धन की बीमारी तथा मृत्यु का वर्णन किया गया है। छठवें उच्छ्वास में शोकग्रस्त राज्यवर्धन द्वारा संन्यास ग्रहण करने की इच्छा, ग्रहवर्मा की हत्या का समाचार, उसके बाद राज्यवर्धन द्वारा शस्त्र ग्रहण कर मालवराज के विरुद्ध अभियान, मालवराज की पराजय, दुष्ट शशांक द्वारा छलपूर्वक राज्यवर्धन की हत्या का वर्णन है। इन सब घटनाओं के अलावा हर्ष की समस्त शत्रुओं से बदला लेने तथा पृथ्वी को गौड़ विहीन कर देने की प्रतिज्ञा का भी विवरण है। सातवें उच्छ्वास में हर्ष के सैन्य अभियान, कामरूप के राजा भास्कर वर्मन के राजदूत हंसवेग द्वारा प्रेषित मैत्री प्रस्ताव स्वीकार किए जाने का विवरण है। आठवें तथा अंतिम उच्छ्वास में राज्यश्री की खोज तथा प्राप्ति, दिवाकर मित्र से मिलन तथा राज्यश्री को साथ लेकर सैन्य शिविर में वापस आने का वर्णन किया गया है। इसी के साथ हर्षचरित का विवरण समाप्त हो जाता है। यह ग्रंथ हर्ष के शासनकाल का एक सजीव तथा समकालीन चित्र प्रस्तुत करता है। हर्षकालीन भारत की राजनीति एवं संस्कृति के ऊपर भी हर्षचरित से प्रकाश पड़ता है। हर्षचरित्र के अध्ययन से हर्ष के समय के लोगों के धार्मिक, आर्थिक तथा राजनीतिक जीवन का पता चलता है। कोवेल एंड थॉमस ने हर्षचरित का अंग्रेजी में अनुवाद किया है। इसने लिखा है कि दरबार शिविर, शांत ग्राम और उससे भी अधिक शांत विहार तथा आश्रम ब्राह्मणों के या बौद्धों के सभी को एक ही रंग में चित्रित किया गया है। और उसकी अर्थात किसकी, बाण की कृति चीनी यात्री के विवरण की प्रत्येक चरण पर पुष्टि और पूर्ति करती है। यह पुस्तक प्रत्येक प्रकार के संस्कृत ज्ञान से परिपूर्ण है।
तो अब देखिएगा दूसरा आता है बाणभट्ट की दूसरी रचना है कादंबरी। कादंबरी की रचना बाणभट्ट ने की थी। यह संस्कृत साहित्य का सर्वश्रेष्ठ उपन्यास है। बाणभट्ट वर्धन वंश के शासक हर्ष का दरबारी विद्वान था। कादंबरी के अध्ययन से हम हर्षकालीन सामाजिक एवं धार्मिक जीवन का ज्ञान प्राप्त करते हैं। कादंबरी विश्व का प्रथम उपन्यास कहलाने का अधिकारी है और इसकी कथा संभवतः गुणाढ्य द्वारा रचित वृहद्कथा के राजा सुमानस की कथा से लिया गया है। यह ग्रंथ बाणभट्ट के जीवन काल में पूरा नहीं हो सका। बाणभट्ट की मृत्यु के बाद उसके पुत्र भूषण भट्ट या पुलिंद भट्ट ने इसे पूरा किया और बाणभट्ट द्वारा लिखित भाग का नाम पूर्वभाग एवं भूषण भट्ट द्वारा लिखित भाग का नाम उत्तरभाग रखा गया है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने मंजूश्रीमूलकल्प और आपके बाणभट्ट के रचनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।